ओम शांति। नॉलेजफुल, ब्लिसफुल, बेहद का बाप ब्रह्मा तन का आधार ले हम ब्राह्मणों की रचना रचते और नई दैवी सृष्टि रचने के लिए हम आत्माओं में दिव्य गुणों की स्थापना हेतु हर रोज़ नए रूप से ज्ञान सुनाते, बेहद का समाचार सुनाते हैं और हमें हमारे चौरासी जन्मों की स्मृति भी दिलाते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 17 अगस्त 2022 के महावाक्यों को। आज की मुरली का सार है, बाप तुम्हें बेहद का समाचार सुनाते हैं, तुम अब स्वदर्शन चक्रधारी बने हो, तुम्हें चौरासी जन्मों की स्मृति में रहना है और सबको यह स्मृति दिलानी है। शिव बाबा का पहला बच्चा ब्रह्मा को कहेंगे, विष्णु को नहीं। ऐसा क्यों? क्योंकि ब्रह्मा से ब्राह्मण संप्रदाय पैदा होते हैं। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण संप्रदाय रचते हैं। अगर विष्णु को बच्चा कहें तो उनसे भी संप्रदाय पैदा होनी चाहिए, परंतु उनसे कोई संप्रदाय होती नहीं। विष्णु को कोई मम्मा बाबा भी नहीं कहेंगे। विष्णु जब लक्ष्मी नारायण के रूप में महाराजा महारानी हैं तो उनको अपना बच्चा ही मम्मा बाबा कहते। आज की मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। रचयिता, नॉलेजफुल, ब्लिसफुल, सच्चा बाप, पतित पावन, बेहद का बाप, ऊंच ते ऊंच बाप, अविनाशी ज्ञान सर्जन। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते हैं? पावन बनाते, सच्चा सुख देते, ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचते, नई संप्रदाय की स्थापना करते, सुख शांति का वर्षा देते, बेहद का समाचार सुनाते, दैवी सृष्टि की रचना करते। क्या होने से क्या होता है? योग अग्नि से विकर्म विनाश होते, रावण राज्य शुरू होने से दुख शुरू होता। सच्चे बाप को याद करो तो सचखंड के मालिक बन जाएंगे। बाप और चक्र को याद करने से रूहानी विलायत में चले जाएंगे। कोई लड़ाई आदि होती तो शांति के लिए यज्ञ रचते, मंत्र जपते। बाप हमको बेहद का समाचार सुनाते हैं तो हमारी बुद्धि में सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान आ जाता है। किसको क्या कहा जाता है? हमको स्वदर्शन चक्रधारी, शिव और ब्रह्मा को बाबा, बीज को परमात्मा व बाप, लक्ष्मी नारायण को विश्व महाराजन विश्व महारानी, जिसमें विकारों की प्रवेशता नहीं, ऐसे बालक को महात्मा समान।
हम बच्चे कौन हैं? कर्मयोगी, सालिग्राम, लकी सितारे, ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण, स्वदर्शन चक्रधारी, आपस में बहन भाई, परमात्मा की संतान। निश्चय बुद्धि निश्चिंत आत्मा का स्लोगन क्या है? जो हुआ अच्छा हुआ, अच्छा है और अच्छा ही होना है। सदा प्रसन्नचित रहने की विधि क्या है? बुद्धि रूपी कंप्यूटर में फुल स्टॉप की मात्रा लगाओ। हमें किन बातों की धारणा करनी है? बाप और मुक्तिधाम को याद करना है, योग अग्नि से विकर्मों का विनाश करना है, ब्रह्मा बाप समान ज्ञान धारण कर संपूर्ण बनना है, सच्चे बाप को याद कर सचखंड का मालिक बनना है, ऊंची कमाई करने के लिए बुद्धि का योग और सबसे तोड़ एक बाप से जोड़ना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम ब्राह्मण आत्माओं का लक्ष्य है सर्वगुण संपन्न संपूर्ण निर्विकारी बनना, जिसके लिए हम सबके सामने एक सैंपल और एग्जाम्पल हैं ब्रह्मा बाबा। ब्रह्मा बाबा को फॉलो कर हमें ज्ञान योग में परफेक्ट बन अपनी ऊंच मंजिल को प्राप्त करना है। ओम शांति।